नमस्ते, मैं हूं डॉक्टर आंचल पंत और आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूं कैसे आप अपना स्किन को थोड़ा स्मूथ कर सकते हो और अगर आपकी स्किन में टेक्सचर है, थोड़ा बम्पीनेस है, उसको आप कैसे सुधार सकते हो। तो जब भी आपकी स्किन में टेक्सचर है या स्किन स्मूथ नहीं है या ऊपर खाबड़ है तो हमें पहले पता होना चाहिए कि ये क्यों हो रहा है। क्या आपकी स्किन में उभरे हुए निशान है या आपकी स्किन में दबे हुए निशान है। तो उभरे हुए निशान के कारण होते हैं white heads, milia, dermatosis papulosa nigra, syringoma, keratosis pilaris या इनग्रोन हेयर। और दबे हुए निशानों के कारण होते हैं ओपन पोर्स, एक्ने स्कार्स और फाइन लाइंस। तो वाइट हेड्स हम उसको बोलते हैं जहाँ पे जो हमारे स्किन में बाल और उसके साइड में ग्लैंड होते हैं उसकी ओपनिंग अगर बंद हो जाए तो वहाँ पे वाइट हेड्स बन जाते हैं। ये फिर बाद में मुहासे भी बन सकते हैं। तो ये चेहरे के किसी भी भाग में देखा जा सकता है, ज़्यादातर माथे में, नाक के ऊपर और चिन के एरिया में ज़्यादा देखने को मिलती है। दूसरा होता है मीलिया। मीलिया के ऊपर मेरा डिटेल वीडियो है, मैं ऊपर आई कार्ड में रखूँगी, आप उसको ज़रूर देखें। तीसरा होता है डर्मेटोसिस पैपिलोसा नाइग्रा, जो होते हैं छोटे छोटे काले तिल की तरह चेहरे के ऊपर होते हैं। ये चेहरे में किसी भी भाग में हो सकते हैं, लेकिन ये आंखों के आसपास ज़्यादातर देखने को मिलता है। फिर चौथा है सिरिंगोमा। सिरिंगोमा ऐसे फ्लैट लीजन्स होते हैं जो आंखों के आसपास देखे जाते हैं, वो कभी ज़्यादा कभी कम दिखते हैं। ये सिस्ट होते हैं और इसको निकालना बहुत मुश्किल रहता है और इसके साथ साथ मीलिया भी देखने को मिलता है। तो जब भी आपको सिरिंगोमा होता है तो आपके थोड़े से सिरिंगोमा, थोड़े से आंखों के आसपास मीलिया भी दिख सकते हैं। फिर होता है केराटोसिस पाइलैरिस। केराटोसिस पाइलैरिस एक ऐसी बीमारी है जहाँ पे स्किन स्मूथ स्ट्रेट नहीं बनती, जहाँ पे आपके बाल होते हैं वहाँ पे स्किन थोड़ी बम्पी बन जाती है। इसकी वजह से आपको लगेगा कि जगह जगह में खुरदुरापन है आपकी स्किन में और स्किन स्मूथ नहीं है। फिर होता है इनग्रोन हेयर। अगर आप वैक्सिंग करते हो या रिवर्स शेविंग करके बालों को निकालते हो तो क्या होता है कि स्किन के नीचे बाल टूट जाते हैं। इसकी वजह से जगह जगह में बाल की बम्प दिखने लगती है और बाल अंदर की तरफ ग्रो करने लगती है। इसकी वजह से ये ऐसे इनग्रोन हेयर के बम्प्स दिखते हैं। अगर आपकी स्किन में गड्ढे हैं तो उसके कारण हो सकते हैं एक्ने स्कार्स, मुहासे अगर लंबे समय के लिए आपने ट्रीट नहीं किया या आपके बहुत सीवियर टाइप के मुहासे होते हैं तो फिर वो गड्ढे छोड़ सकते हैं आपकी स्किन में। इसकी वजह से आपको एक्ने स्कार्स देखने को मिल सकता है। फिर होता है ओपन पोर्स। ओपन पोर्स ज़्यादातर नाक के ऊपर और गाल के अंदर के हिस्से में ज़्यादा देखने को मिलता है और जैसे आपकी उम्र बढ़ती जाती है वैसे ही ओपन पोर्स भी ज़्यादा दिखने लगते हैं।
फिर होता है फाइन लाइंस। झुर्रियाँ की वजह से भी आपकी स्किन में थोड़ी सी टेक्सचर्स दिखने लग सकती है। ये ज़्यादातर माथे में और आंखों के आसपास दिखते हैं। तो ये सारे कारण की वजह से आपकी स्किन smooth नहीं दिखती। तो हमें हमेशा पता करना चाहिए कि कारण क्या है और उस हिसाब से हम treatment करें ताकि हम आपकी टेक्सचर को इम्प्रूव कर सकते हैं और स्किन को फिर से थोड़ा smooth दिखा सकते हैं। तो हम इसको कैसे ट्रीट कर सकते हैं? स्किन की टेक्सचर और उबड़ खाबड़ तब ज़्यादा दिखती है जब ज़्यादा डेड स्किन वहाँ पे पड़ी रहती है, तो इसकी वजह से आपका स्किन और ज़्यादा डल दिखना ऐसे होता है। तो इसीलिए आप एक जेंटल केमिकल एक्सफोलिएशन इस्तेमाल कर सकते हो। तो आइदर सैलिसिलिक एसिड सीरम आप लगा सकते हो। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप सैलिसिलिक एसिड हर रोज़ रात को इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपकी कॉम्बिनेशन या नॉर्मल स्किन है तो आप सैलिसिलिक एसिड को हफ्ते में तीन या चार बार इस्तेमाल कर सकते हो और अगर आपकी ड्राई स्किन है तो इसको हफ्ते में दो बार इस्तेमाल कर सकते हो। तो सैलिसिलिक एसिड स्किन को थोड़ी सी एक्सफोलिएट करती है, उतारती है और ड्राई स्किन हटने के बाद जो नीचे की मुलायम स्किन है वो एक्सपोज होगी और आपकी स्किन smooth दिखेगी। मेरे रिकमेंडेशंस है Sebonac gel, Zitcare S gel, Dermaco salicylic acid serum और मिनिमलिस्ट सैलिसिलिक एसिड सीरम। आप ग्लाइकोलिक एसिड क्रीम्स भी इस्तेमाल कर सकते हो। ग्लाइकोलिक एसिड भी स्किन को बहुत जेंटली एक्सफोलिएट करता है और इससे स्किन थोड़ी smooth दिखने लगती है। मेरे कुछ रिकमेंडेशंस है G peel six cream, glyco six cream, Glyha cream. Glycolic acid को भी आप हफ्ते में एक या दो बार रात को इस्तेमाल कर सकते हो। ध्यान रहे कि जब भी आप ऐसे केमिकल एक्सफोलिएशन इस्तेमाल करो, मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाएं और दिन में सनस्क्रीन ज़रूर इस्तेमाल करें, तभी जाके आपको इसका पूरा लाभ मिलेगा। अगर आपकी स्किन बहुत सेंसिटिव है और बहुत ड्राई है तो फिर आप सैलिसिलिक एसिड और ग्लाइकोलिक एसिड को टॉलरेट नहीं कर पाओगे, आपकी स्किन और ज़्यादा इरिटेटेड हो जाएगी, तो फिर आप लैक्टिक एसिड बेस्ड क्रीम्स इस्तेमाल कर सकते हो। मेरे रिकमेंडेशंस है डॉक्टर शेठ की जेंटल पील और सुगंधा का लैक्टिक एसिड पील। इसमें लैक्टिक एसिड पील्स जो है वो बहुत धीरे धीरे काम करती है, लेकिन आपकी स्किन को इरिटेट नहीं करेगी, लाल नहीं करेगी और आपकी स्किन टाइम के साथ थोड़ी सी smooth, थोड़ी मुलायम दिखने लगेगी। तो इसको आप हफ्ते में दो या तीन बार इस्तेमाल कर सकते हो, फिर आपको एक या दो महीने में आपकी स्किन में काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। तो आप इसको कैसे सही कर सकते हो? दो चीज़ें होते हैं, एक जो आप घर पे कर सकते हो और दूसरा जो आप डर्मेटोलॉजिस्ट के क्लिनिक में जाके कर सकते हो। तो रेटिनॉल्स आपके टेक्सचर को दो वे में इम्प्रूव करेगा। पहले तो वो कोलेजन बिल्डअप करता है, तो जो भी आपके गड्ढे हैं, ओपन पोर्स है, वो टाइम के साथ बेटर दिखने लगेंगे।
और दूसरा, वो स्किन के सेल टर्नओवर को बढ़ाता है। तो जो भी ऊबर खाबड़ है आपके स्किन में, जो छोटे छोटे दाने हैं, जैसे कि वाइट हेड्स हो गया या मीलिया हो गया या छोटे स्किन टैग्स हो गए, वो भी ट्रेटिनोइन और रेटिनॉल के इस्तेमाल से कम हो सकते हैं और आपकी स्किन की टेक्सचर इम्प्रूव हो सकती है। मेरे रेटिनॉल रिकमेंडेशंस है Reti Age by Sesderma, Dermatica retinol cream, Iga by Curatio. अगर ड्राई स्किन है तो आप मिनिमलिस्ट का रेटिनॉल सीरम इस्तेमाल कर सकते हो या केमिस्ट एट प्ले का retinol with green tea extract serum इस्तेमाल कर सकते हो। ध्यान रहे कि जो केमिकल एक्सफोलिएशन है उससे आपको जल्दी से रिजल्ट दिखने को मिलेगा, जल्दी से आपकी स्किन स्मूथ लगने लगेगी, लेकिन जो रेटिनॉल क्रीम है वो बहुत धीरे धीरे आपकी स्किन में असर दिखाएगा और आपको रेगुलर बेसिस में छः से नौ महीने इस्तेमाल करना पड़ेगा इसके रिजल्ट्स दिखने के लिए। तो पेशेंस और सब्र बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जब भी आप रेटिनॉल्स इस्तेमाल करो और इसको रेगुलर बेसिस में जब आप इस्तेमाल करोगे तो इससे आपकी स्किन में काफ़ी अच्छा सुधार आएगा। तो ऐसे क्या प्रोसीजर्स है जो आप डर्मेटोलॉजिस्ट के क्लिनिक में कर सकते हो? एक तो है माइक्रोडर्माब्रेजन। माइक्रोडर्माब्रेजन से आपकी ओपन पोर्स भी कम दिखने लगती है और स्कार्स भी इम्प्रूव लगने लगती है। दूसरा है केमिकल पील्स। जो आप घर में केमिकल की पील्स करते हो वो हमेशा लोअर कॉन्सेंट्रेशन की रहती है और जो आप डर्मेट की क्लिनिक में केमिकल पील्स करोगे वो हमेशा हायर कॉन्सेंट्रेशन में रहेगी, क्योंकि हमें इसमें तजुर्बा है कैसे केमिकल पील्स करना है और कैसे इससे मैक्सिमम बेनिफिट हम उठा सकते हैं। तो इसकी वजह से ये स्ट्रॉन्गर पील्स हम इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि ग्लाइकोलिक एसिड का भी स्ट्रॉन्गर वर्जन हो गया या मैंडेलिक एसिड और सैलिसिलिक एसिड। तो अगर आपकी स्किन में बहुत ज़्यादा टेक्सचर है और आप घर पे एक्सफोलिएट करने के बाद भी इसमें इंप्रूवमेंट नहीं देख पा रहे हो तो आप केमिकल पील्स करा के इसमें काफ़ी सुधार देख सकते हो। फिर होता है रेडियो फ्रीक्वेंसी एब्लेशन। ये एक मशीन होती है जिससे आपकी स्किन में अगर छोटे छोटे दाने हैं तो हम उसको जला सकते हैं, जैसे कि डर्मेटोसिस पैपुलोसा नाइग्रा हो गया या स्किन टैग्स हो गए, तो इसको हम ये मशीन से जला सकते हैं ताकि वो जो दाने हैं वो कम दिखे। फिर होता है कार्बन पील। कार्बन पील में हम आपके स्किन में एक लेयर लगाते हैं कार्बन का, उसके बाद Q switched Nd:YAG laser का इस्तेमाल से हम ये कार्बन को बर्स्ट करते हैं। तो इससे आपकी स्किन की ऑयलीनेस कम हो जाएगी, ओपन पोर्स थोड़े श्रिंक हो जाएंगे, एक्ने भी कम हो जाएंगे और ओवरऑल आपकी स्किन थोड़ी सी स्मूथ लगेगी। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो ये कार्बन पील से आपकी स्किन काफ़ी हद तक बेहतर हो सकती है। फिर होता है fractional CO two laser. Fractional CO two laser के ज़रिए हम आपके स्किन को छोटे छोटे हिस्सों में जलाते हैं, एकदम माइक्रोथर्मल जोन्स बोलते हैं इसको। तो छोटा छोटा इंजरी होता है स्किन में, फिर ये स्कैब बन के उतर जाता है, फिर वहाँ पे नया कोलेजन फॉर्मेशन होता है, न्यू स्किन फॉर्मेशन होता है। तो इससे आपकी स्कार्स और आपके ओपन पोर्स में काफ़ी हद तक सुधार देखने को मिलता है और ओवरऑल आपकी स्किन की टेक्सचर क्वालिटी काफ़ी हद तक इम्प्रूव होती है। फिर होता है micro needling radio frequency device, जिसको बोलते हैं एम एन आर एफ।
एम एन आर एफ के द्वारा हम स्किन को हीट करते हैं, इसके जो नीडल के टिप्स है वो स्किन को हीट करती है और इससे कोलेजन जनरेशन होता है और नया स्किन फॉर्मेशन होता है, जिससे कि आपके स्कार्स भी बेटर दिखने लगते हैं और ओपन पोर्स भी थोड़े कम दिखने लगते हैं। फ्रैक्शनल सी ओ टू लेज़र और माइक्रो नीडलिंग आर एफ के चार या छः सेशन के बाद आपकी स्किन की टेक्सचर और क्वालिटी काफ़ी हद तक इम्प्रूव कर सकते हैं। तो ये सब प्रोसीजर्स के ज़रिए हम आपके स्किन को थोड़ा सा स्मूथ कर सकते हैं और टेक्सचर को इम्प्रूव कर सकते हैं। हमेशा याद रहे कि पहले कारण पता होना चाहिए। मुझे कमेंट सेक्शन में बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं ये पूछ के कि मेरे चेहरे में बम्प्स है और मैं इसको कैसे सही कर सकती हूँ, लेकिन मैं नहीं बता पाऊँगी जब तक मैं उसको देख ना पाऊँ। क्या वो वाइट हेड्स है, क्या वो मिलिया है, क्या वो सिरिंगोमा है, क्या वो डर्मेटोसिस पैपुलोसा नाइग्रा है, तो वो देखे बिना मैं बता ही नहीं पाऊँगी। तो हमेशा एक डर्मेट के पास जाके पहले जांच कराए, पता करें कि क्यों ये बम्प्स है, कैसे हम इसको सुधार सकते हैं, ताकि हम कुछ treatment कर सके जिससे कि आपकी स्किन की क्वालिटी इम्प्रूव हो सके। मैं आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा और इससे कुछ सीखने को मिला। अगर आपको ऐसे स्किन और हेयर रिलेटेड वीडियोस अच्छे लगते हैं तो आप हमें हमारा Instagram handle Dr. Aanchal MD में फॉलो कर सकते हो। मैं वहाँ पे हर रोज़ ऐसे स्किन और हेयर रिलेटेड वीडियोस पोस्ट करती हूँ। हमारा ये वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।